Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गाजर की खीर की रेसिपी। तो आइए शुरू करते हैं। ये मैंने ली है दो किलो गाजर, मैंने इन्हें धोकर छील लिया है और अब हम इन्हें कद्दूकस करेंगे। अब सारी गाजर कद्दूकस हो गई हैं। आइए बनाना शुरू करते हैं। अब हम एक कढ़ाई में ये सारी गाजर डाल लेंगे। और इन्हें कुछ देर के लिए रोस्ट करेंगे। हम इन्हें चलाते रहेंगे। इसे प्लेट से ढक देंगे और कुछ देर बाद देखिए हमारी गाजर सॉफ्ट हो गई है। अब हम इन्हें कुछ देर के लिए चलाते रहेंगे। मैंने इस खीर को बनाने के लिए दूध का यूज़ नहीं किया है। मैंने घर पर निकाली हुई मलाई का ही यूज़ किया है। और यह ली है मैंने लगभग 300 ग्राम मलाई। अब हम मलाई को गाजर में अच्छे से मिक्स कर देंगे और मलाई के मेल्ट होने तक हम इसे चलाते रहेंगे। और यह अब हमारी मलाई खीर में मेल्ट हो चुकी है। हम इसे थोड़ी देर चलाते हुए मिक्स करेंगे और अब हम इसे एक प्लेट से थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। और यह देखिए हमारी खीर, हमारी मलाई मिक्स हो चुकी है।
हम इन्हें थोड़ी देर चलाते रहेंगे। हमने फ्लेम को लो कर लिया है। और अब हम खीर में चीनी डालेंगे। मैंने लगभग 300 ग्राम ही चीनी का यूज़ किया है। एक चम्मच इलायची पाउडर। आप चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। थोड़ी देर आप इसे बॉयल होने दीजिए। हमारी खीर अब तैयार है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। और यह हमारी गाजर की खीर तैयार है। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.